वंदे मातरम साथियों, आज से हम अपना नया बैच स्टार्ट कर रहे हैं, आधुनिक भारत। अब देखिए, आधुनिक भारत का जो इतिहास है, इस आधुनिक भारत के इतिहास में हम कौन से टॉपिक पढ़ने वाले हैं, हमारे सिलेबस में कौन से टॉपिक है और उन्हें वन बाय वन किस तरह से पढ़ेंगे। हमारा जो वीडियो है ये प्रतिदिन किस टाइम अपलोड होगा, इन सभी की चर्चा हम करेंगे, क्योंकि अभी आगे वीडियो है वो प्रतिदिन आपको एक वीडियो अपलोड मिलेगा और उसके हम बात करेंगे। तो यहाँ देखिए, सबसे पहले जो Rpsc स्कूल व्याख्याता इतिहास है, इसका देखिए एक तो साथियों अपने को ये ध्यान रखना है कि ये वैकेंसी आपको इसी माह में मिल सकती है और नवंबर माह में आपको एग्जाम देखने को मिल सकता है। और अपने इसमें टॉपिक को इस तरह से करने का प्रयास करेंगे ताकि हमारी परीक्षा में मैक्सिमम अंक प्राप्त कर सके। देखिए, अक्सर एक चीज रहती है मित्रों कि हम ये सोचते हैं कि हम ज्ञानी बन जाएं। हमें फिलहाल की स्थिति में प्रतियोगी परीक्षाओं की दृष्टि में हमें बहुत अधिक ज्ञानी नहीं बनना है। हमें इस परीक्षा को अच्छी रैंक के साथ क्रैक करना है और अच्छी रैंक के साथ क्रैक किसे करें, ऐसे करें कि कम से कम क्या हो कि कम से कम हमारे पास मैटर हो और उसको हम ज्यादा से ज्यादा पढ़ें। तो सबसे पहले तो मैं ये भी बात करूंगा कि इस आधुनिक भारत के इतिहास में हमें क्या पढ़ना चाहिए, एक बात। दूसरा कि कौन से टॉपिक हमारे सिलेबस में है ये, और तीसरा कि हमारा पहला टॉपिक है उससे संबंधित हमें वर्ल्ड का मैप है, थोड़ा सा आइडिया होना चाहिए, वो मैं लास्ट में दिखाऊंगा। और फिर कल टॉपिक बाई टॉपिक हम क्लास है वो स्टार्ट कर देंगे। तो सबसे पहले तो देखिए सिलेबस, हमारा जो आधुनिक भारत का सिलेबस है ये आपने देख रखा होगा, पहले मैंने डाल भी रखा है और अपने इसमें भी पीडीएफ डली हुई है। भारत में यूरोपीय कंपनियों का आगमन पहला टॉपिक। भारत में यूरोपियन कंपनियों का क्या है, आगमन है, ये हमारा पहला टॉपिक है। दूसरा टॉपिक, 18वीं सदी में भारत की राजनीतिक, सामाजिक और आर्थिक स्थिति, यानी यूरोपियन कंपनियों के आगमन के बाद हम क्या देखेंगे, हम देखेंगे 1700 से लेकर 1800 तक, 18वीं सदी है यानी 1700 से 1800 तक का जो काल है, इसमें भारत की राजनीतिक व्यवस्था कैसी रही, भारत में सामाजिक स्थिति क्या थी और आर्थिक स्थिति क्या थी, और इनमें पिछले साल में हमारे स्कूल लेक्चर में किस तरह के क्वेश्चन आए हैं, भविष्य में कैसे बन सकते हैं, उन्हीं को केंद्रित करते हुए हम आगे बढ़ेंगे।
मैं यहां बार बार कह रहा हूं कि हम केवल रिजल्ट ओरिएंटेड स्टडी करेंगे, न कि हम विद्वान बनने की स्टडी करेंगे। आप ये ध्यान रखें, क्योंकि रिजल्ट ओरिएंटेड जब स्टडी करेंगे, क्योंकि टू द पॉइंट चलेंगे, लक्ष्य की ओर बढ़ेंगे, तभी हम अच्छा कर पाएंगे। ठीक है, अब देखो अगला टॉपिक क्या है। सत्रह सौ सत्तावन से लेकर अठारह सौ सत्तावन तक भारत में औपनिवेशिक शासन की स्थापना, यानी पहले सौ साल ईस्ट इंडिया कंपनी के, जब ये प्लासी के युद्ध से प्रारंभ होकर, कहां से, प्लासी से प्रारंभ होकर ये कहां तक जाते हैं, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति तक जाते हैं। इस काल में इनका जो औपनिवेशिक शासन हमारे यहाँ स्थापित होता है, तो इस काल में क्या रहता है, कैसे होता है, इसकी स्टडी है, इसकी हम करेंगे, इसमें टू द पॉइंट करेंगे। ठीक है, इसके बाद में अगला, अब देखिए बंगाल है, बंगाल, मैसूर और मराठे, मराठों का प्रतिरोध। अब देखिए ईस्ट इंडिया कंपनी यहाँ हमारे आती है, अंग्रेज हमारे यहाँ आते हैं, और इनके सबसे पहले तो पलासी का युद्ध, बक्सर का युद्ध, यानी बंगाल से संघर्ष होता है। बंगाल, फिर मैसूर से क्या है, मैसूर के साथ युद्ध होते हैं, आंग्ल मैसूर युद्ध चार हुए हैं, फिर मराठों के साथ तीन युद्ध होते हैं। यानी उनका प्रतिरोध किस कारण से रहा, इनमें संघर्ष क्यों हुआ, इन युद्धों में क्या चीज स्थिति रही, कौन सी संधियां हुई, और इन युद्धों से कैसे क्वेश्चन हमारी प्रतियोगी परीक्षा में पूछे जा रहे हैं, और विशेषकर हम जिस स्कूल व्याख्याता की तैयारी कर रहे हैं, इस स्कूल व्याख्याता में किस तरह के क्वेश्चन आते हैं, यानी इन टॉपिक में किस तरह के क्वेश्चन बनते हैं, उनको हम उनको आधार लेते हुए आगे बढ़ेंगे और इनको समझेंगे। इसके बाद में अगला ब्रिटिश सर्वोच्चता का विकास। अब देखिए ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी आती है, पहले तो व्यापार करने आती है और एक व्यापार की अनुमति मांगती है, फिर धीरे धीरे एक हमारी रियासत बंगाल के, यानी एक राज्य बंगाल की बराबरी प्राप्त करती है, फिर बहुत से राज्यों पर कब्जा करती है और फिर पूरे भारत पे कब्जा जमा के बढ़ जाती है, यानी सर्वोच्चता की स्थिति आ जाती है, और फिर पुनः बराबरी की स्थिति आती है और लास्ट में ये हमें आजाद करके चले जाते हैं। इनमें पांच अलग अलग स्थितियां बनती है, वो कौन सी बनती है, कैसे बनती है, उसको पूरे अच्छे से हम समझेंगे और उसी पे केंद्रित होते हुए आगे बढ़ेंगे। आगे देखिए भारतीय संविधान का निर्माण वह इसकी प्रमुख विशेषता है। ये जो हमारे टॉपिक हैं हमें दिए गए हैं, ये उच्च माध्यमिक स्तर के दिए गए हैं। कैसे दिए गए? ये टॉपिक हमें उच्च माध्यमिक स्तर के दिए गए हैं, सीनियर सेकेंडरी लेवल के दिए गए हैं, और इन टॉपिक से कैसे क्वेश्चन हमारे आ चुके हैं, कैसे आने की संभावना है, क्या महत्वपूर्ण रहता है, कैसे करके इनको याद करना है, कैसे हमें समझना है, इन सभी पर हम चर्चा करते हुए आगे बढ़ेंगे। और आपको क्या करना है कि एक तो हम बातचीत करते हुए आगे बढ़ेंगे, समझते हुए आगे बढ़ेंगे, और लास्ट में जो ये पैनल है इसकी पीडीएफ भी हम अपलोड कर देंगे, वहां से आप नोट डाउन कर लेंगे। और मैं क्या कि विशेष बुक्स आपके लिए लगाऊंगा, और विशेष बुक्स यानी अपने नोट्स प्लस एक बुक जिससे क्या है कि हम बहुत ही अच्छा कर पाएंगे, वो मैं आपको बताऊंगा। तो नोट्स प्लस बुक है, उनको लेके हमें क्या है कि अच्छे से आगे बढ़ना है, ठीक है। अब इसके बाद में स्नातक स्तर, स्नातक स्तर में क्या है, ब्रिटिश शासन के विरुद्ध अठारह सौ सत्तावन तक भारतीय संघर्ष, यानी भारतीय संघर्ष है। एक तो क्या है अठारह सौ सत्तावन तक उनके उपनिवेश की स्थापना है, यहाँ अठारह सौ सत्तावन तक भारत का संघर्ष है भारतीयों का अंग्रेजी शासन के विरुद्ध, उसकी हम बात करेंगे कि कौन-कौन से संघर्ष हुए, किस तरह से रहे। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, इस क्रांति को हमें पूरे समझना है, अच्छे से समझना है। काफी अच्छे क्वेश्चन इस पे बन रहे हैं, हालांकि ये क्या कि बहुत बड़ा टॉपिक नहीं है, पर इससे क्वेश्चन बहुत अच्छे आ रहे हैं, स्टैंडर्ड के आ रहे हैं कि क्रांति की प्रकृति, घटनाएं, महत्व, परिणाम किस तरह से रहे, इस पे हम अध्ययन करेंगे। सामाजिक और धार्मिक सुधार, राष्ट्रवाद का उदय, शिक्षा में योगदान, प्रेस में योगदान और प्रमुख नेताओं का योगदान। देखिए सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन की हम बात करेंगे, हम बात करेंगे राष्ट्रवाद का उदय हमारे यहाँ कैसे हुआ, हम बात करेंगे शिक्षा में योगदान, यानी अभी अंग्रेज लोग आए थे उनका शिक्षा में योगदान, प्रेस के विकास में योगदान किस तरह से रहा, उनकी हम बात करेंगे, और राजस्थ भारत के प्रमुख नेताओं का योगदान किस तरह से रहा, इनकी भी चर्चा हम करेंगे। भारतीय स्वतंत्रता स्वतंत्रता जो संघर्ष है कब, अठारह सौ पचासी से उन्नीस सौ उन्नीस, यानी गांधी जी के आगमन से पहले तक का जो संघर्ष है उसकी चर्चा है वो हम यहाँ करेंगे। हालांकि गांधी युग आगे अपने देखना पड़ेगा, यानी उन्नीस सौ उन्नीस से उन्नीस सौ सैंतालीस, तो यहाँ अपने देख रहे हैं स्नातकोत्तर में, और यहाँ हमें क्या देखना है, अठारह सौ पिचासी से लेकर उन्नीस सौ उन्नीस तक का हमें देखना है, ठीक है। इसके बाद में अठारह सौ अट्ठावन के बाद भारत का संवैधानिक विकास। अब देखिए संविधान का निर्माण और इसकी प्रमुख विशेषताएं होगी। इसके बाद अठारह सौ अट्ठावन के बाद में हमारा संवैधानिक विकास है वो किस ओर आगे बढ़ता है उसकी चर्चा हम पूरी इसमें करेंगे। इसके बाद में गांधी युग, गांधी व राष्ट्रीय आंदोलन, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में जवाहरलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस, मौलाना आजाद, वल्लभ भाई पटेल, सी राजगोपालचारी, राजेंद्र प्रसाद, भीमराव अंबेडकर का योगदान और इनकी भूमिका के बारे में पूरी चर्चा हम करेंगे। और लास्ट है मुस्लिम लीग, जीना की भूमिका और भारत विभाजन, यानी भारत विभाजन है इसमें मुस्लिम लीग, जीना की भूमिका और मुस्लिम लीग को पूरा भी हम पढ़ेंगे। तो ये जो टॉपिक है ये हमारी स्कूल व्याख्याता क्या है, ये हमारी स्कूल व्याख्याता के आधुनिक भारत के टॉपिक है जो हम पढ़ने वाले हैं। हमारे इस बैच में एक एक करके हर एक टॉपिक को अच्छे से पढ़ेंगे, प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन के आधार पे पढ़ेंगे और आगे कैसे क्वेश्चन बन सकते हैं उनके आधार पे पढ़ेंगे और पढ़ते हुए हम आगे बढ़ेंगे। यहाँ एक बात मैं बार-बार दोहरा रहा हूं, आप ध्यान रखिएगा।
कि हम टू द पॉइंट बढ़ेंगे। हमें यहां सिलेक्शन करवाना है, अच्छी रैंक के साथ सिलेक्शन करवाना है, न कि हमें बहुत से ग्रंथ पढ़ के विद्वान बनना है। ठीक है, तो हम अच्छी रैंक के साथ हमारा सिलेक्शन कैसे हो उसी को आधार बनाकर हम आगे बढ़ेंगे। तो ये हमारे टॉपिक हैं, ये टॉपिक हमारे रहने वाले हैं मित्रों। अब देखिए इन टॉपिक को पढ़ते हुए, जैसे आज की क्लास में यह मान लीजिए कि जैसे आज तो परिचय मैं करवा रहा हूं केवल, आने वाले समय में जैसे ही क्या करेंगे, जैसे ही हम कहें कि पॉइंट पढ़ेंगे तो उसी दिन जैसे एक टॉपिक हमने कर लिया, वो टॉपिक आपको अच्छे से याद हो जाना चाहिए। आपको ये होना चाहिए कि अब भारत में यूरोपियन कंपनियों का आगमन है तो कौन-कौन सी कंपनियां आए, कौन-कौन से देश आए, उनसे किस प्रकार के क्वेश्चन बने। अभी तक की प्रतियोगी परीक्षाओं में भारत में यूरोपियन के आगमन से संबंधित किस प्रकार के प्रश्न पूछे गए हैं, या हम अंधेरे में ऐसे ही लठ मार रहे हैं कि कुछ पढ़ कुछ नहीं है, इंटरेस्टिंग स्टोरियां पढ़ रहे हैं, टेक्स्ट बुक में बहुत ज्यादा अलग-अलग में कहीं कहीं चीज होती है कि इंटरेस्टिंग चीजों पर ज्यादा फोकस कर रहे हैं। ऐसा नहीं करना है। हमें अपनी बुद्धि का उपयोग करते हुए, अपने विवेक का उपयोग करते हुए हमें क्या है कि अच्छे से सिलेबस करना है और अच्छी तरह करेंगे मित्र। इसके बाद आगे हम देखें तो आगे ये तो सिलेबस है, ये तो मैं आपको उपलब्ध करवा दूंगा, अपने ऐप में भी उपलब्ध है पूरा। अभी अपने आधुनिक भारत का कर रहे हैं तो इसी की बात हम केवल कर रहे थे। इसके बाद हम कह कि आगे की जो कक्षा रहेगी, इन आगे की कक्षाओं में क्या करेंगे, आगे की कक्षाओं में हम बात करेंगे। और हाँ जी, आज देखिए ये हमारा क्या था, ये हमारा सिलेबस था और आधुनिक भारत का सिलेबस था। अब देखिए यहाँ क्या करना है अपने को, जब भी आप एक चीज करिएगा, एक चीज आपको ये करनी है कि जैसे हम यूरोपियन कंपनियों का क्या है आगमन देखेंगे। जैसे पहला टॉपिक हमारे यहाँ है कि यूरोपियन कंपनियों का आगमन, ये यूरोपियन कंपनियों का आगमन है, जैसे ये टॉपिक हम देख रहे हैं। तो साथियों सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपको क्या है कि यूरोप के जो मैप है, दुनिया में यूरोप का मैप अपने मैप पर स्टडी करेंगे कि एक तो आपको यूरोप का पता होना चाहिए कि यूरोप दुनिया में कहाँ है, ठीक है। फिर अपने जैसे भारत पे आएंगे तो भारत आएंगे यूरोप से, तो यूरोप के कौन-कौन से देश आए हमारे यहाँ, जैसे कि हमारे इंग्लैंड आया, हमारे फ्रांस आया, हमारे नीदरलैंड आया, नीदरलैंड, हमारे स्वीडन आया, हमारे पुर्तगाल आया, आंशिक रूप से डेनमार्क भी थोड़े समय के लिए आया। यानी कौन से आए, कहां कहां उनकी स्थिति थी, उनका वहां से आने का रास्ता क्या था, पहले रास्ता कौन सा था, वो रास्ता क्यों बंद हुआ, क्या कारण रहा, इन सभी की चर्चा है वो आपने क्या है कि इसमें करेंगे। तो आपको क्या है कि सबसे पहले जो कल की क्लास हम शुरू करने जा रहे हैं इसमें आपको वर्ल्ड का मैप देख के आना है। हालांकि पूरा मैप मैं आपको क्लास में कराऊंगा, आपको समझाऊंगा कि किस तरह से करेंगे, पर अगर हम पहले से देख के आएंगे तो निश्चित तौर पे क्या होगा, हमें बहुत बेनिफिट इस चीज का मिलेगा। क्या मिलेगा? बहुत बेनिफिट मिलेगा, अच्छे से याद होगा, समझ पाएंगे और साथ साथ में याद होता जाएगा। और बड़ा ही इंटरेस्टिंग आधुनिक भारत का इतिहास है। आधुनिक भारत के इतिहास को बड़े ही रोचक तरीके से जब हम पढ़ने का प्रयास करते हैं तो एक तो हमें आनंद की अनुभूति होती है और साथ में हमें याद भी होता जाता है क्रमबद्धता से, और वहीं से वैसे ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। हालांकि आधुनिक भारत है, ये तथ्यात्मक ज्यादा रहता है, पीछे के क्वेश्चंस को हम विश्लेषण करते हैं तो हम पाते हैं कि ये तथ्यात्मक काफी रहता है, काफी तथ्यात्मक क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पर जहां तथ्यात्मक क्वेश्चन हमें याद करने होंगे वहां उसकी बात करेंगे, जहां समझना होगा उसकी बात करेंगे, कहां से पढ़ना होगा, लिमिटेड मैटर पढ़ना होगा, ये अपनी कल की क्लास स्टार्टिंग क्लास में ही बात करते हैं। आज तो इतना ही करेंगे साथियों, कल फिर मिलते हैं। और आपका क्या है कि रात को 10 बजे वीडियो डेली अपलोड हो जाएगा, रात को 10 बजे वीडियो है वो अपलोड हो जाएगा हर दिन, और उसी टॉपिक बाय टॉपिक आपको साथ में आगे बढ़ना है। आज की क्लास में इतना ही साथियों, जय हिंद, वंदे मातरम।